नमस्कार साथियों, Bandana Academy में एक बार आपका फिर से स्वागत है। तो आज हम पेपर फर्स्ट के लिए फिर से EVS का रिवीजन करेंगे। वैसे तो आपको पेपर फर्स्ट के लिए EVS की सारी क्लासें दी जा चुकी हैं, लेकिन आज हम नोट्स से पढ़ेंगे, यानी आपको आज वन लाइनर मिलेगा। तो चलो शुरुआत करते हैं और हम आ, मतलब पूरा रिवीजन करेंगे एक बार। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, क्योंकि डेली आपको पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड के लिए क्लासें मिल रही हैं। साथ ही साथ हम प्रैक्टिस सेट भी लगा रहे हैं। तो आज से आपको इसी तरीके से सारे नोट्स एक साथ आपको यानी पूरा रिवीजन कराया जाएगा। तो चलो शुरुआत करते हैं। ये आपके पेपर फर्स्ट के लिए EVS है और हम इन्हें वन लाइनर के द्वारा पढ़ेंगे। सबसे पहला है स्कूल जाना, यानी कुछ बच्चे किस किस तरीके से राज्यों में स्कूल जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमने पहले पढ़ ली हैं, सिर्फ आज हम रिवीजन करेंगे। बांस और रस्सी के पुल का उपयोग किया जाता है, तो ये कहाँ किया जाता है? ये आपका असम है। और ट्रॉली के द्वारा बच्चे स्कूल लद्दाख में जाते हैं। सीमेंट का पुल सामान्य क्षेत्र समतल यानी पानी के ऊपर बनाए जाते हैं। बल्लम ये लकड़ी की छोटी नाव होती है और यहाँ ये केरल के बच्चे बल्लम के द्वारा स्कूल जाते हैं। राजस्थान के बच्चे ऊँट गाड़ी का प्रयोग करते हैं स्कूल जाने के लिए और मैदानी इलाकों और गांवों में बैलगाड़ी से बच्चे स्कूल जाते हैं। और उत्तराखंड में आपके रास्ते पथरीले और आसमान हैं पहाड़ों में। ज़्यादातर पक्षियों की आंखें उनके सिर के दोनों तरफ होती हैं। पक्षी एक ही समय में दो अलग-अलग चीज़ों पर नज़र डाल लेते हैं। और अगर आपको ये नोट्स अच्छे से चाहिए यानी आपको पूरी डिटेल में चाहिए तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाके ये वीडियो अवश्य देख सकते हैं। पक्षी एक ही समय में दो अलग-अलग चीज़ों पर नज़र डाल सकते हैं, यानी नज़र डाल लेते हैं। जब ये बिल्कुल सामने देखते हैं तब इनकी दोनों आंखें एक ही चीज़ पर होती हैं। ज़्यादातर पक्षियों की आंखों की पुतली घूम नहीं सकती, वे अपनी गर्दन घुमाकर ही आसपास देखते हैं। जब पक्षी दोनों आंखें एक ही चीज़ पर केंद्रित करते हैं तो उन्हें चीज़ की दूरी का एहसास होता है, और जब अलग-अलग चीज़ों पर केंद्रित करते हैं तो उनका देखने का दायरा बढ़ जाता है। चील, बाज और गिद्ध जैसे पक्षी हमसे चार गुना ज़्यादा दूर से देख पाते हैं और यहाँ से आपका प्रश्न बहुत बार पूछा भी जाता है। जो चीज़ हमें दो मीटर की दूरी से दिखाई पड़ती है वही चीज़ ये पक्षी आठ मीटर की दूरी से देख लेते हैं। एक पक्षी की आंखें उसके सिर पर होती हैं और उनके सिर के दोनों तरफ छोटे-छोटे छेद यानी कान होते हैं। इन्हीं छेदों की मदद से पक्षी सुनते हैं। छिपकली के भी छोटे छेद जैसे कान होते हैं। वीडियो को लाइक शेयर अवश्य कर दिया करें और अपने दोस्तों को भी अवश्य शेयर कर दें। मगरमच्छ के भी छोटे छेद जैसे कान होते हैं, लेकिन हम उन्हें आसानी से देख नहीं पा सकते। जानवरों पर अलग-अलग पैटर्न उनकी त्वचा पर बालों के कारण होते हैं। जानवरों के शरीर पर बालों के बिना कोई पैटर्न नहीं होता और ये आपका ctet सितंबर 2016 में प्रश्न पूछा भी गया है। कान वाले जानवर शरीर पर बाल यानी जन्म देते हैं।
यानी जिन जानवरों के कान होते हैं, ठीक है, या शरीर पर बाल होते हैं तो वो बच्चों को जन्म देते हैं, यानी अंडे नहीं देते हैं। शरीर के बाहर बिना कान, यानी जिनके कान नहीं होते, सिर्फ छेद होते हैं, ये जानवर अंडे देते हैं। सबसे बड़ी मादा हाथी झुंड की मुखिया बन जाती है। झुंड में कोई नर हाथी नहीं होते, वे चौदह या पंद्रह साल की उम्र में झुंड को छोड़ देते हैं। एक वयस्क हाथी एक दिन में सौ किलो तक पत्ते और टहनियाँ खा सकता है। हाथी दिन में केवल दो से चार घंटे सोते हैं। कीचड़ हाथी की त्वचा को ठंडा रखता है। उनके बड़े कान भी पंखे की तरह काम करते हैं। वे खुद को ठंडा रखने के लिए उन्हें फड़फड़ाते हैं। झुंड में दस से बारह मादा हाथी और बच्चे होते हैं। खेजाड़ी गांव राजस्थान में जोधपुर के पास है। ये खेजड़ी भी होता है। लगभग तीन सौ साल पहले इस गांव के लोगों को बचाया था। खेजाड़ी गांव के लोग बिश्नोई कहलाते थे। खेजाड़ी का पेड़ ज़्यादा पानी के बिना बड़ा हो सकता है। ये फलियां देता है और कीड़ों से प्रभावित नहीं होता है। बिहार के मुजफ्फरपुर जिले में बोचाचा गांव है। मधुमक्खियां अक्टूबर से दिसंबर तक अपने अंडे देती हैं। प्रत्येक मधुमक्खी के छत्ते में एक रानी मधुमक्खी होती है जो अंडे देती है। छत्ते में केवल कुछ नर मधुमक्खियां होती हैं। छत्ते में अधिकांश मधुमक्खियां श्रमिक होती हैं। श्रमिक के रूप में नर मधुमक्खियों की कोई विशेष भूमिका नहीं होती है। और इस तरीके से आपको अब वन लाइनर डेली मिलेंगे, चाहे पेपर फर्स्ट हो और चाहे पेपर सेकंड हो। तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें और वीडियो को अपने दोस्तों को शेयर भी कर दें। श्रमिक के रूप में नर मधुमक्खियों की कोई विशेष भूमिका नहीं होती है। ट्रेन कच्छ गुजरात में गांधीधाम से शुरू होती है। अब आपके पास समय भी कम है तो इस तरीके से आप अपना रिवीजन अवश्य करते रहें। गुजरात का खाना ढोकला, चटनी, नींबू, चावल, मिठाई के साथ। और मड़गांव गोवा में है। गोवा से केरल तक तक के मार्ग में कुल 2000 पुल और बानवे सुरंग है, 92। कोझिकोड दक्षिण भारत में केरल राज्य में मालाबार तट पर एक शहर है। इसे कालीकट के नाम से भी जाना जाता है। गुजरात में के गुजरात से केरल के रास्ते में ट्रेन पार करती है। महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, फिर भारतीय राज्य केरल पहुंचती है। अब ये भाषाएं जो जहाँ बोली जाती हैं, मलयालम ये केरल में बोली जाती है, कोंकणी कर्नाटक, महाराष्ट्र, गोवा, केरल के कुछ हिस्सों में, मराठी महाराष्ट्र, गोवा, दमन और दीव, दादरा और नगर हवेली, गुजराती गुजरात में, कन्नड़ कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, एमएस यानी महाराष्ट्र में ये यहाँ बोली जाती है। ये रेलवे की टिकट है, आप देख सकते हो।
फेरी केरल में उपयोग की जाने वाली एक प्रकार की नाव है। विवरण आप ट्रेन के टिकट पर पा सकते हैं। ट्रेन नंबर, यात्रा की शुरुआत की तारीख, बर्थ और कोच की संख्या, किराया यानी टिकट की लागत और दूरी क्रम में, यानी ये सारी चीज़ें आपको ट्रेन की टिकट पर मिलती हैं। ये कर्णम मल्लेश्वरी के बारे में है। क्या तुमने अखबार में इनके बारे में पढ़ा है? कर्णम मल्लेश्वरी एक वेट लिफ्टर यानी भार उत्तोलक हैं। ये आंध्र प्रदेश की रहने वाली हैं। इनके पापा पुलिस में हवलदार हैं। जब ये बारह साल की थी तभी से वजन उठाने का अभ्यास करने लगी थी। अब वे एक बार में 130 किलोग्राम तक वजन उठा लेती हैं। कर्णम ने भारत के बाहर उनतीस मेडल जीते हैं। उनकी चार बहनें भी रोज वजन उठाने का अभ्यास करती हैं। ये आपके कुछ प्रश्न हैं, उस तरीके से आपके प्रश्न पूछे जाते हैं। ट्रेन टिकट पर पी एन आर दिखाता है, तो राइट आंसर आपका क्या है इसका? नंबर तीन, व्यक्तिगत नाम रिकॉर्ड। आरक्षित रेल टिकट से निम्नलिखित में से कौन सी जानकारी प्राप्त की जा सकती है? तो राइट आंसर है आपका बी, कोच नंबर, ठीक है, यानी ए, बी, सी और डी, ये सारी चीज़ें हमें मिलती हैं। अब बात करते हैं हम फूलों की घाटी की। तो फूलों की घाटी उत्तराखंड की पहाड़ियों में पाई जाती है। गेंदा, जेनिया आदि फूलों का उपयोग कपड़ों को रंगने के लिए किया जाता है। उत्तर प्रदेश में कन्नौज जिला इत्र बनाने के लिए प्रसिद्ध है। बात करते हैं मधुबनी पेंटिंग की, ये आप देख पा रहे होंगे। चित्र में डिजाइन को मधुबनी कहा जाता है। ये लोक कला का एक बहुत पुराना रूप है। बिहार में एक जिला है जिसे मधुबनी कहा जाता है, उसी के नाम पर इसका नाम पड़ा। ये चावल के पाउडर के पेस्ट से पेंटिंग बनाई जाती है जिसमें रंग मिलाया जाता है। इन्हें बनाने के लिए नील, हल्दी, फूलों और पेड़ों के रंगों आदि का उपयोग किया जाता है। चित्रों में इंसानों, जानवरों, पेड़ों, फूलों, पक्षियों, मछलियों और कहीं अन्य जानवरों को दिखाया गया है। बेलवनका गांव कर्नाटक में है। गीजूभाई बधेका गुजरात में रहते थे। उन्होंने बच्चों के लिए कई कहानियां लिखी। एक भारतीय रॉबिन अपने अंडे सड़क के किनारे पत्थरों के बीच में देता है। कोयल कौवे के घोंसले में अपना अंडा देती है। पक्षी अपने अंडे देने के लिए ही घोंसले का उपयोग करते हैं, यानी ये वैसे घोंसलों में नहीं रहते हैं, सिर्फ अपने अंडों को घोंसले में देते हैं। वैसे तो ये सिर्फ पेड़ियों की पेड़ों की डालियों पर ही रहते हैं, पेड़ों पर ही अपना जीवन यापन करते हैं। चूजे बड़े होने के बाद पक्षी अपना घोंसला छोड़ देते हैं। नलमदा आंध्र प्रदेश में है। हिलगुंडी कर्नाटक में है। हिलगुंडी में बच्चों की पंचायत को भीमसंग कहा जाता है। बरगद के पेड़ के बारे में जो लटकती हुई शाखाओं की तरह दिखता है वह वास्तव में इस पेड़ की जड़ें हैं। डेजर्ट ओक यानी राजस्थानी ओक एक पेड़ है जो ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। अगर आप इसकी पीडीएफ पाना चाहते हो तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को अवश्य ज्वाइन करें। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैं डाल देती हूँ, तो वहाँ से आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। पीडीएफ आपको सारी मिल जाएंगी। ओक के पेड़ की जड़ें गहराई में तक जाती हैं और पानी के पेड़ के तने में जमा हो जाता है। असम में चावल की नई फसल के अवसर पर बिहू उत्सव मनाया जाता है। माघ बिहू चौदह और पंद्रह जनवरी को या असमिया कैलेंडर के दसवें महीने के पहले और दूसरे माघ में मनाया जाता है। बिहू के अवसर पर बांस से भेला घर बनाते हैं। मुक्तापुर गांव आंध्र प्रदेश तेलंगाना राज्य के पोचमपल्ली जिले में है। पोचमपल्ली जिले में पारंपरिक व्यवसाय है कालीन बुनाई, खिलौना बनाना, इत्र उत्पादन आदि। ये चीज़ें उस जगह के नाम से प्रसिद्ध हो गई हैं जहां उन्हें बनाया जाता है, जैसे कुल्लू शॉल, मधुबनी पेंटिंग, असम रेशम, कश्मीरी कढ़ाई आदि। आबू धाबी संयुक्त अरब अमीरात में है। आबू धाबी की मुद्रा दिरहम है। चित्तप्पन मलयालम में पिता का छोटा भाई यानी पिता के छोटे भाई को चित्तप्पन कहा जाता है और मलयालम में पिता के छोटे भाई की पत्नी को कुंजम्मा कहा जाता है। केरल में कई फलों के पेड़ मिलते हैं जैसे नारियल, केला, कटहल, पपीता, सुपारी आदि। रेगिस्तान में उगने वाला एकमात्र पेड़ खजूर है। विभिन्न केरल में विभिन्न मसाले मिलते हैं जैसे तेजपत्ता, इलायची और काली मिर्च। गरम मसाला छोटी और बड़ी इलायची, लौंग, जीरा, दालचीनी, काली मिर्च, सौंठ आदि से बना होता है। लेफ्टिनेंट कमांडर वहीदा प्रिज्म भारतीय नौसेना में एक डॉक्टर हैं। लेफ्टिनेंट वहीदा परेड का नेतृत्व करने वाली पहली महिला हैं। वहीदा प्रिज्म जम्मू और कश्मीर के राजौरी जिले के थन्नड़ी से हैं। परेड में कुल आदेशों की संख्या छत्तीस होती है। प्रिज्म में ऐसा कांच होता है जो सात रंगों जो सात रंग दिखाता है। तिब्बती जिसे भोटी भी कहा जाता है, लद्दाख में बोली जाने वाली भाषा है। भोटी भाषा में माँ को आमा ले कहा जाता है। भोटी भाषा में पिता को आवा ले कहा जाता है। ये आमा ले है और ये आपका आवा ले है। रेशम का कीड़ा अपनी मादा कीड़ा को उसकी गंध से कहीं किलोमीटर दूर से ढूंढ सकता है। चींटियां चलते समय जमीन पर कुछ ऐसा पदार्थ छोड़ती हैं जिसे सूंघकर पीछे आने वाली चींटियों को रास्ता मिल जाता है। मच्छर हमारे शरीर की गंध, खासकर पैरों के तलवे की और हमारे शरीर की गर्मी से हमें ढूंढ लेता है। सड़कों पर कुत्तों को भी अपनी जगह बटी होती है। एक कुत्ता दूसरे कुत्ते के मलमूत्र की गंध से जान लेता है कि उसके इलाके में बाहर का कुत्ता आया था। जैसे हमें इतने सारे रंग दिखाई देते हैं, उतने रंग जानवरों को दिखाई नहीं देते हैं। आमतौर पर माना जाता है कि दिन में जागने वाले जानवर कुछ रंग देख पाते हैं, रात में जागने वाले जानवर हर चीज़ को सफ़ेद और काली ही देखते हैं। सांप के बाहरी कान नहीं होते, जमीन पर हुए कंपन को ही वह महसूस कर पाता है।
जंगल में ऊंचे पेड़ पर बैठा लंगूर पास आती मुसीबत जैसे शेर, चीता आदि को देखकर एक खास आवाज़ निकालता है, यानी और ये आवाज़ निकालकर अपने साथियों को संदेश देता है। कुछ पक्षी अलग अलग खतरों के लिए अलग अलग आवाज़ें निकालते हैं, जैसे उड़कर आने वाले दुश्मन के लिए एक अलग तरह की आवाज़ और ज़मीन पर चलकर आने वाले दुश्मन के लिए दूसरी तरह की आवाज़। यानी ये बता देते हैं कि जो दुश्मन है वो किस तरीके से चल करके आपके पास आ रहा है। मछलियाँ खतरे की चेतावनी एक दूसरे को बिजली तरंगों से देती हैं। कुछ जानवर तूफान या भूकंप के आने से कुछ समय पहले अजीब हरकतें करने लगते हैं। जो लोग जंगल में रहते हैं वे जानवरों के इस व्यवहार को समझते हैं और वे जान लेते हैं कि भूकंप आने वाला है या कुछ अनहोनी होने वाली है। और सारी क्लासें डिटेल में हम पहले पढ़ चुके हैं, तो इसीलिए सिर्फ हम इसका रिवीजन कर रहे हैं। तो आपके पास समय बहुत कम है, तो आप NCERT अवश्य पढ़ते रहें और आपको अब NCERT पर ही EVS की सारी ये प्रैक्टिस यानी रिवीजन कराया जाएगा और साथ ही साथ आपको सारी विषयों की प्रैक्टिस भी दी जाएगी। एसएसटी की प्रैक्टिस आपको डेली मिल रही है, आप उन्हें अवश्य देखें और NCERT सॉल्यूशन वीडियो आपको मिल ही रही है। अभी हमने ज्योग्राफी कंप्लीट कर ली है और अभी हिस्ट्री की क्लासें चल रही हैं। सन 2004 दिसंबर में आई सुनामी से कुछ समय पहले जानवरों के अजीब व्यवहार और उनके द्वारा दी गई चेतावनी भरी आवाज़ों को अंडमान की एक खास आदिवासी जाति समझ गई। उन्होंने वह इलाका खाली कर दिया। इस प्रकार इस जाति के लोग सुनामी के कहर से अपनी जान बचा पाए। डॉल्फिन भी अलग अलग तरह की आवाज़ें निकालती है और एक दूसरे से बातें करती हैं। वैज्ञानिकों का मानना है कि कहीं जानवरों की अपनी पूरी भाषा है। स्लाथ भालू जैसे दिखते हैं पर भालू नहीं है। ये दिन के करीब सत्रह घंटे पेड़ों से उल्टे सिर लटकाकर मस्ती से सोते हैं। ये जिस पेड़ पर रहते हैं उसी के पत्ते खाकर पलते हैं। लगभग चालीस वर्ष के अपने पूरे जीवन में ये मुश्किल से आठ पेड़ों पर घूमने की तकलीफ उठाते हैं। यानी ये अपने चालीस वर्ष के जीवन में सिर्फ आठ पेड़ों पर ही घूम पाते हैं। ये सप्ताह में एक बार ही शौच करने के लिए पेड़ों से नीचे उतरते हैं। बाघ की मूछें हवा में हुए कंपन को भांप लेती हैं और उसे शिकार की बिल्कुल सही स्थिति का पता चल जाता है। बाघ की मूछों से इन्हें अंधेरे में रास्ता ढूंढने में भी मदद मिलती है। बाघ अपने इलाके में मूत्र करके अपनी गंध छोड़ जाते हैं। ये इलाका कहीं मिलो ये इलाका कहीं किलोमीटर बड़ा हो सकता है। एक बाघ किसी दूसरे बाघ के मूत्र की गंध को झट से पहचान लेता है। बाघ मौके के अनुसार अपनी आवाज़ बदलता रहता है। गुस्से में अलग, कराहने की उसकी आवाज़ अलग होती है, गुर्राने में अलग आवाज़ और बाघिन को बुलाना हो तो अलग आवाज़। बाघ का गुर्राना तीन किलोमीटर दूर तक सुना जा सकता है। बाघ हवा से पत्तों के हिलने और शिकार के झाड़ियों में हिलने से हुई आवाज़ में अंतर को भांप लेता है, यानी ये इन दोनों अंतरों को पहचान लेता है कि जो पत्तों के हिलने की आवाज़ हवा के द्वारा हो रही है या किसी शिकारी के द्वारा।
बाघ के दोनों कान बाहर की आवाज़ इकट्ठा करने के लिए अलग अलग दिशाओं में बहुत ज़्यादा घूम जाते हैं। बाघ इतना सतर्क जानवर है, लेकिन इसके बावजूद आज वह खतरे में है। हाथी को उसके दांतों के लिए मार दिया जाता है, गेंडे को सींग के लिए मार दिया जाता है, शेर, मगरमच्छ और सांप को उनकी खाल के लिए मार दिया जाता है, कस्तूरी हिरन को थोड़ी सी खुशबू के लिए मार दिया जाता है। हमारे देश में बाघ और अन्य जानवरों की गिनती इतनी कम हो गई है कि इनके लुप्त होने का खतरा है। हमारे देश की सरकार इन्हें बचाने के लिए बहुत से जंगलों को सुरक्षा दे रही है, जैसे उत्तराखंड का जिम कार्बेट नेशनल पार्क। यानी आपका प्रश्न पूछ भी लिया जाता है कि जिम कार्बेट नेशनल पार्क कहाँ स्थित है, तो ये आपका उत्तराखंड में है। राजस्थान के भरत जिले में घाना है। इन जंगलों में जानवरों का शिकार मना है। यहाँ लोग जानवरों या जंगलों को कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकते। सपेरे लोगों को कालबेलिया कहते हैं। कालबेलिया नाच में भी सांप जैसी मुद्राएं होती हैं। हमारे देश में पाए जाने वाले सांपों में केवल चार तरह के सांप ही जहरीले होते हैं। ये हैं नाग, कुरैत, दवोइया और अफाई। ये आप देख पा रहे होंगे। सांप जब किसी को काटता है तो उसके दो खोखले जहर वाले दांतों से उस व्यक्ति के शरीर में जहर चला जाता है। जहर के असर को खत्म करने वाली दवाई सांप के जहर से ही बनाया जाता है, यानी ये सीरम सांप के जहर से ही बनाया जाता है। और ये दवाई अभी सरकारी स्वास्थ्य केंद्रों में मिलता है, यानी सभी सरकारी केंद्रों पर ये आपको मिल जाती है सीरम। आमतौर पर हमारे पेट के अंदर का तापमान लगभग तीस सेंटीग्रेड होता है। हमारे पेट का पाचक रस एसिड यानी अम्ल की तरह होता है। कालाहांडी में सबसे अधिक चावल पैदा किया जाता है, फिर भी यहाँ के लोग भुखमरी का शिकार होते हैं। आत्रेयपुरम गांव आंध्र प्रदेश में स्थित है। दी गई तालिका में से एक तरफ खाने की कुछ चीज़ों के नाम दी हैं, दूसरी तरफ उन्हें एक दो दिन तक खराब होने से बचाने के कुछ घरेलू उपाय। दूध को जब हम आ, किस तरीके से रख सकते हैं, उबालते हैं। पके हुए चावल एक कटोरे में डालकर पानी के बर्तन में रखते हैं। हरा धनिया गीले कपड़े में लपेट कर रख सकते हैं। प्याज और लहसुन को खुले में रखते हैं नमी से बचाकर। अचार रखने से पहले शीशी को धूप में सुखाया जाता है ताकि शीशियों में से नमी निकल जाए। अगर शीशी में थोड़ी सी भी नमी रह जाएगी तो अचार सड़ जाएगा। कुछ ऐसे पौधे भी हैं जो चूहों, मेंढकों, कीड़े मकोड़े और छोटे जीवों का शिकार करते हैं। इनमें नीफेंथिस सबसे ज़्यादा मशहूर है। ये ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत के मेघालय में राज्य में पाया जाता है। इसका आकार लंबे घड़े जैसा होता है। इसके ऊपर पत्ते का ढक्कन लगा होता है। घड़े से खास खुशबू निकलती है, जिसकी वजह से कीड़े खिंचे चले आते हैं। पौधे के ऊपर पहुंचते ही कीड़े अंदर फंस जाते हैं और बाहर नहीं निकल पाते। कुछ बीज हवा में उड़कर बहुत दूर दूर तक पहुंच जाते हैं। कुछ बीज हवा में तो उड़ नहीं पाते, ये जानवरों की खाल और हमारे कपड़ों में अटक जाता है। पौधे स्वयं भी अपने बीजों को दूर छिटक देते हैं, जैसे सोयाबीन की फलियां पककर सूख जाती हैं तो छिटक कर बिखरने लगती हैं।
पिचर प्लांट भारत में नहीं पाया जाता है, इसका राइट आंसर क्या है? यानी ये पिचर प्लांट है नेपेंथेंस, ये मेढकों, कीड़ों और चूहों को चतुराई से फंसाता है और खाता है। ये आपका राइट आंसर है। अब बात करते हैं, ये घटना 1948 की है। एक दिन जॉर्ज मेस्ट्रल अपने कुत्ते के साथ शहर से लौटे। उन्होंने पाया कि उन दोनों पर बीज चिपके हैं। इन बीजों को अपने कपड़ों पर चिपका देखकर वे हैरान रह गए। जेट माइक्रोस्कोप निकाला बीजों को बारीकी से देखने के लिए। बीजों में छोटे छोटे हुक थे, इनकी मदद से बीज कपड़े के रेशों पर अटक गए। ये देखकर मेस्ट्रल को आइडिया आया बेलक्रो बनाने का। बेलक्रो से दोनों सतह चिपक जाती हैं और खुलने पर चरचर की आवाज़ होती है। तुमने बस्ते, कपड़े, जूते, पट्टे आदि में इसका इस्तेमाल देखा होगा। है ना मज़ेदार किस्सा प्रकृति से प्रेरणा लेने का। हमारे यहाँ मिर्ची पुर्तगाल देश के व्यापारी दक्षिण अमेरिका से लाए थे, अब ये सारे भारत में उगाई जाती हैं। हमारे यहाँ भिंडी अफ्रीका से आई है, गोभी मटर यूरोप से आए हैं, चाय असम से आई है, सोयाबीन चीन से आई है, बीन अमेरिका से आई है, बैगन, मूली, सेम, करेला, आम, संतरा, बेर और केला, पालक, परवल, टिंडा, मेथी ये सब भारत में ही उगाई जाती हैं। बूंद बूंद दरिया दरिया अध्याय 650 साल पुराना घड़सीसर नामक स्थान के बारे में बताया गया। सर यानी तालाब को कहते हैं। इसे जैसलमेर के राजा घड़सी ने लोगों के साथ मिलकर बनाया था। इसके घाट पर बनाए गए स्कूल में आसपास के बच्चे पढ़ने आते थे। तालाब में इस तरह बनाया गया था, तालाब इस तरह बनाया गया था कि जब एक तालाब पानी से भर जाता था तब बाकी पानी बहकर नीचे बने हुए तालाब में चला जाता था। इस तरह नौ तालाब एक दूसरे से आपस में जुड़े हुए थे। अलबिरूनी एक यात्री भारत आए। अलबिरूनी उज्बेकिस्तान देश से आए थे। अलबिरूनी बहुत ही बारीकी से चीज़ों को और जगहों को देखा और उनके बारे में लिखा। पानी के स्रोत हैं जैसे बावड़ी, तालाब, नौला, धारा आदि। कुएं सूखने की कुछ वजह हैं। कहीं जगह मोटर लगाकर जमीन का पानी निकाला जा रहा है। तालाब जिनमें बारिश का पानी इकट्ठा होता था अब नहीं रहे। पेड़ों के आसपास और पार्क में भी जमीन को सीमेंट से पक्का कर दिया गया है। दड़की माई राजस्थान के अलवर जिले के एक गांव में रहती है। आपका सारा रिवीजन मैं करवाऊंगी और जो भी आपका बचेगा वो शेष वीडियो में आपको मिलेगा। तरुण भारत संघ नाम की एक संस्था ने दड़की माई की तालाब बनाने की मदद की, तालाब बनाने में मदद की। वैसे तो सभी सागरों के पानी में नमक होता है, लेकिन मृत सागर दुनिया का सबसे नमकीन सागर है। इतना नमकीन कि लगभग एक लीटर पानी में 300 ग्राम नमक। मृत सागर में हम ऐसे तैर सकते हैं जैसे आराम से लेटे हों, मृत सागर में डूबते नहीं हैं। अब बात करते हैं दांडी यात्रा की।
ये घटना 1930 की है। भारत की आज़ादी से पहले बहुत सालों से अंग्रेजों ने आम लोगों के नमक बनाने पर रोक लगाई हुई थी। ऊपर से नमक पर भारी टैक्स भी लगा दिया था। इस कानून से तो लोग अपने घरों के इस्तेमाल के लिए भी नमक नहीं बना सकते थे। भला बताओ, नमक जैसी चीज़ के बिना गुजारा कैसे हो? लोगों को मजबूरी में दुकानों से महंगा नमक खरीदना पड़ता था। इस बात से से लोग बहुत नाराज़ थे। गांधी जी का कहना था, जो चीज़ हमें कुदरत ने दी है उसे बनाने पर बंदिश कैसी। उन्होंने लोगों के साथ मिलकर अहमदाबाद से डांडी के समुद्र तट तक एक लंबी यात्रा की। और ये आपको मेन याद रखना है कि कहाँ से कहाँ तक, तो अहमदाबाद से डांडी के समुद्र तट तक। और इस गलत कानून को तोड़ा। जानते हो नमक कैसे बनाया जाता है? समुद्र के पानी को जमीन पर क्यारियों में भर दिया जाता है। तेज धूप में पानी सूख जाता है और नमक के ढेर वहीं रह जाते हैं। कांच की स्लाइड पर खून की बूंदें मलेरिया मादा मच्छर से फैलता है, यानी इसकी ये जांच होती है। और आपका जो मलेरिया रोग है वो किससे फैलता है? ये मादा मच्छर एनाफिलिस से फैलता है। डॉक्टर मरियम स्लाइड्स को माइक्रोस्कोप से देखते हुए इस माइक्रोस्कोप से एक चीज़ हजार गुना बड़ा दिखाई देती है, यानी माइक्रोस्कोप से कोई चीज़ हमें एक हज़ार गुना बड़ी दिखाई देती है, इसलिए खून के अंदर की बारीकियां साफ दिखाई पड़ती हैं। कहीं माइक्रोस्कोप से तो इससे भी ज़्यादा बड़ा दिखाई देता है। मलेरिया की दवाई मलेरिया की दवाई बहुत पुराने समय से सिनकोना पेड़ की छाल से बनाई जाती है और यहाँ से आपका प्रश्न बहुत बार पूछा जाता है। पहले तो लोग छाल को उबालकर और छानकर ही इस्तेमाल करते थे, लेकिन अब छाल से दवाई बनाते हैं। गुड़, आंवला और हरी पत्तेदार सब्जियां, इनमें आयरन की यानी लोहा होता है और यहाँ से प्रश्न आपका शायद हर बार ही पूछा जाता है। मक्खियां पेट की समस्याओं जैसे रोग फैलाती हैं। शैवाल एक प्रकार का पौधा है जो बरसात के मौसम में ज़्यादा फैलता है। वैज्ञानिक जिसने मच्छर के पेट में झांका, उनका नाम है रोनाल्ड रॉस। जब लोग मलेरिया के बारे में नहीं जानते थे तब लोगों को लगता था कि ये खराब हवा की बीमारी है। तो आज के लिए इतना ही। जो भी हमारे टॉपिक रह गए हैं उनका वन लाइनर आपको अगली वीडियो में मिलेगा। तो चैनल पर बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, अपने प्यारे प्यारे कमेंट भी अवश्य किया करें, वीडियो को शेयर अवश्य करें, लाइक भी करें। तो इसी तरीके से आपको डेली वीडियो मिलती रहेंगी, पेपर फर्स्ट हो या पेपर सेकंड हो, आपको NCERT solution daily मिलेगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। आज के लिए इतना ही। पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।